मैं परिणीता, भाग चार। क्लोजेट खोलते ही एक तरफ मुझे उसकी सुंदर महँगी साड़ियाँ दिखी। परी ने इन्हें मुश्किल से एक बार पहनी होगी या वो भी नहीं। मेरा उन्हें पहनने का बड़ा मन करता रहा है पर मैंने कभी उसकी साड़ियों को हाथ नहीं लगाया। आज तो जैसे मैं हक से इन साड़ियों को देखकर निहार रही थी। क्या आज एक पहन लूँ? कौन सी पहनूं? मैं एक crossdresser हूँ जिसे भारतीय औरतों की तरह सजना अच्छा लगता है। मेरी शादी हो चुकी है और मेरी पत्नी परिणीता है। हम दोनों अमेरिका में डॉक्टर है। परिणीता को मेरा साड़ी पहनना या सजना संवारना बिल्कुल पसंद नहीं है। अब तक मैं छुप छुप कर अपने अरमानों को पूरा करती रही थी। पर आज से तीन साल पहले एक रात हम दोनों का जीवन बदल गया। सुबह उठने पर हम दोनों का बॉडी स्वैप हो चुका था, मतलब मैं परिणीता के शरीर में और वो मेरे शरीर में थी। दोनों आश्चर्यचकित थे। जहाँ एक और परिणीता बड़ी परेशान थी और इस अजीबोगरीब स्थिति को ठीक करना चाहती थी, वहीं मैं इस बदलाव का जादुई असर महसूस कर रही थी। पहली बार अपने नए शरीर को नहाते वक्त छूकर मैं उत्तेजित हो रही थी। शॉवर में बहते हुए गर्म पानी के नीचे मेरी उंगलियाँ मेरे शरीर में आग लगा रही थी और मैं बस अपनी नई योनि में बेकाबू होकर उंगली डालने ही वाली थी। अब आगे। तभी अचानक मेरे अंदर का पति जाग गया और बिना कुछ किए मैं झट से शावर से बाहर आ गई। अपने लंबे काले गीले बालों को आदतन रगड़ रगड़ कर टॉवल से पोंछने लगी। पर जैसे मेरे हाथों का अपना खुद का दिमाग चल पड़ा और वो फिर धीमे धीमे टॉवल से दबाकर बालों को सुखाने लगे। और फिर सामने झुककर झट से सर उठाकर मैंने बालों को झटक कर बाल सीधे किए। इस दौरान मेरे स्तन जोर से हिल पड़े। एक औरत बनने की मादकता मुझ पर भारी पड़ रही थी। रह रहकर अपने नए शरीर से खेलने का मन कर रहा था। किसी तरह कुछ करके मैं बाहर निकली। बाहर परिणीता अपने घुटनों को पकड़कर उसमें सिर छुपाए उदास बैठी थी। मेरे लिए अजीब सी स्थिति थी। सामने परिणीता मेरे पुराने पुरुष शरीर में थी। मेरे बाहर आने की आवाज़ सुनकर उसने सिर उठाया और मेरी ओर देखा। उसकी वो आँखें तो मेरी थी पर उसमें गुस्सा परिणीता का साफ झलक रहा था, जिसे देखकर मैं समझ गई कि मैंने कुछ गलती कर दी है।
प्रतीक, वो मुझ पर चीख पड़ी। यह ह क्या तरीका है? तुम पागल हो गए हो। टॉवल कोई ऐसे ब्रास्ट्स के नीचे लपेटता है। जल्दी से ब्रास्ट्स पर से लपेटो। मैंने अपने लड़के वाली आदत अनुसार कमर के नीचे टॉवल लपेटा था। जल्द से मैंने अपने स्तनों को ढका। चूँकि मैंने अपना टॉवल उपयोग किया था, उसकी लंबाई थोड़ी छोटी थी और मेरी कमर के नीचे का हिस्सा अब दिख रहा था। मैं आगे कुछ कह पाती उसके पहले ही परी मुझ पर भड़क पड़ी, यह क्या है? तुमने अपना लड़कों वाला अंडरवियर पहन लिया है। पर परी, मैं तुम्हारी पेंटी कैसे पहन सकता हूँ? तुम्हें पसंद नहीं कि मैं कोई भी लड़कियों वाले कपड़े तुम्हारे सामने पहनूं। मैंने ईमानदारी से जवाब दिया क्योंकि सचमुच परी को ये पसंद नहीं था। तुम भूल रहे हो कि तुम मेरे शरीर में हो। मेरे शरीर को मेरे कपड़े पहनाओ। तो क्या तुम भी अब मेरे लड़कों वाले कपड़े पहनोगी? मैंने पूछा। हाँ, मैं अपनी ड्रेसेस तुम्हारे शरीर पर चढ़ाकर निकलूँगी तो दुनिया तो हम पर हंसेगी ही और मेरी ड्रेसेस भी खराब हो जाएगी। क्या तुम्हारे पास जरा भी अक्ल नहीं है? और किसने तुम्हें मेरे बालों को धोने कहा था? मैंने कल ही तो धोए थे। और देखो कैसे तुमने उन्हें गूंथ दिया है। मैंने इतने प्यार से संभाल कर इन्हें लंबा किया और तुम इन्हें एक दिन में खराब कर दोगे। परिणीता की बात तो सच थी। मुझे भी लग रहा था कि मुझे बालों को इस तरह रगड़ रगड़ कर नहीं पोंछना चाहिए था। पर मेरे पास औरत होने का अनुभव न था। चलो, अब जल्दी से सही कपड़े पहनो, गुस्से में परिणीता बोली। मैंने उसके ड्रावर से एक सुंदर सी गुलाबी रंग की पेंटी और मैचिंग ब्रा निकाली। मुझे एक बात की खुशी तो थी कि मुझे झट से ब्रा पहनना आता था। छुप छुप कर ही सही पर आसानी से ब्रा पहनना सीख चुकी थी मैं। परिणीता ने मुझे ब्रा पेंटी पहनते देखा पर कुछ बोली नहीं। ब्रा और पेंटी मेरी स्मूथ त्वचा पर परफेक्ट फिट आ गई। पहली बार मैं असली स्तनों पर ब्रा पहन रही थी। परफेक्ट फिट का कंफर्ट मेरे स्तनों पर पहली बार महसूस की थी। अचानक ही मेरे दिमाग में कहीं से एक तस्वीर उभरी कि जैसे कोई मेरी ब्रा उतार कर मेरे स्तनों को होठों से चुम रहा है। मैंने अपना सिर हिलाया तो थोड़ा होश सा आया। मैं खुद को कमरे में लगे आईने में एक पल को देखी।
मैं बहुत सेक्सी लग रही थी। क्योंकि परिणीता मुझे देख रही थी, मैं जल्दी से उसका क्लोजेट खोलकर कपड़े ढूँढने लगी पहनने के लिए। मैं फिर किसी कारण से उसे नाराज नहीं करना चाहती थी। क्लोजेट खोलते ही एक तरफ मुझे उसकी सुंदर महँगी साड़ियाँ दिखी। परी ने इन्हें मुश्किल से एक बार पहनी होगी या वो भी नहीं। मेरा उन्हें पहनने का बड़ा मन करता रहा है पर मैंने कभी उसकी साड़ियों को हाथ नहीं लगाया। आज तो जैसे मैं हक से इन साड़ियों को देखकर निहार रही थी। क्या आज एक पहन लूं? कौन सी पहनूं? सच कहूं तो मुझे पता था कि किस साड़ी पर मेरा पहले से दिल आया हुआ था, पर परिणीता के सामने मैं कुछ देर कंफ्यूज होने का नाटक करना चाहती थी। मैं नहीं चाहती थी कि उसे लगे कि हमारी इस नई स्थिति में मैं बहुत खुश हूँ। मैं ये सब सोच ही रही थी कि परिणीता ने कहा, आज दिवाली नहीं है कि आप साड़ी पहनो। मैंने एक ड्रेस निकाल कर रखी है कल रात से ही, आज पहनने के लिए। उसे पहन लेना। मैं नहाने जा रही हूँ। मेरे आते तक तैयार रहना। मुझे पता है तुम्हें ड्रेस पहनना आता ही होगा। परिणीता इस बारे में गलत थी। मैं पारंपरिक भारतीय नारी के समान थी, मुझे ड्रेस पहनने का ज़्यादा अनुभव नहीं था। मैं ही जानती हूँ कि कितनी मुश्किल से मैंने ड्रेस में पीछे पीठ पर चेन चढ़ाई थी। परी ने साथ में एक पेंटीहोज भी रखी थी पहनने के लिए। यहाँ ठंड के दिनों में औरतें पैरों को ढकने के लिए पेंटीहोज पहनती है। स्मूथ पैरों पे पेंटीहोज पहनना बड़ा आसान था। मुझे बहुत ज़रूरत भी महसूस हो रही थी क्योंकि मुझे ठंड लग रही थी। घर का तापमान तो ठीक ही था पर पता नहीं क्यों आज ज़्यादा ठंड लग रही थी और ऊपर से यह घुटनों तक की ड्रेस। पता नहीं परी ऐसे मौसम में भी क्यों छोटी लंबाई की ड्रेस पहनती है। मुझे मेरी अपनी हरी साड़ी याद आ गई जो मैंने कल शाम को पहनी थी। ठंड में भी अच्छी गर्म थी वो और मैं ऊपर से नीचे तक पूरी तरह उससे ढकी हुई थी। कहीं से ठंड लगने का सवाल ही नहीं था। अब मैंने एक मैचिंग स्वेटर भी निकाल कर पहन लिया था और बस परी के बाथरूम से बाहर निकलने का इंतजार करने लगी। परी बहुत देर लगा रही थी। मुझे थोड़ी चिंता होने लगी थी। न जाने क्या बात हो गई थी।